आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, हमारा आज का क्वेश्चन है, क्या दिया जा रहा है क्वेश्चन में? क्वेश्चन है which one of the following compounds is aromatic in nature. ठीक है, कौन से कंपाउंड जो है ये aromatic in nature है, ठीक है, ये हमको यहाँ पर बताना, ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से जो है बताना। तो एरोमेटिसिटी पाने के लिए या aromatic कंपाउंड होने के लिए कुछ जो है शर्तें होती हैं, ठीक है। सो अगर हम यहाँ पर जो है aromatic कंपाउंड की बात करते हैं तो इसमें जो है आ, कुछ जो है रूल्स बनाए गए। पहली बात तो है कि जो भी कंपाउंड होना चाहिए वो आपका प्लेनर होना चाहिए, ठीक। दूसरी कंडीशन ये है कि जो भी आपके पाई इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए या पाई बॉन्ड्स होने चाहिए, तो पाई इलेक्ट्रॉन्स जो है ये आपके कॉन्जुगेशन में होने चाहिए, pi electrons are in conjugation. और तीसरी शर्त जो है ये आपकी हकल रूल की आती है, उसमें जो है ये बोला गया कि four n plus two pi electron जो है उस सिस्टम में होना चाहिए, तभी जो है वो आपका aromatic होगा। प्लेनर पाई इलेक्ट्रॉन जो है ये सभी के सभी जो है कॉन्जुगेशन में होना चाहिए, और four n plus two pi electron जो है जिसको हकल रूल बोलते हैं ये आपका जो है फॉलो करना चाहिए, तब जाके जो है ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो हकल रूल को जो है यहाँ पर फॉलो होना चाहिए, ठीक। अब पहले कंपाउंड की बात करते हैं, यहाँ पर जो है टू पाई बॉन्ड है, मतलब फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स। अब फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स जो है ये आपके क्या हो जाएंगे यहाँ पर एंटी aromatic हो जाएंगे। ये जो है ये आपका aromatic की कंडीशन है, और ये जो फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन मतलब जो है यहाँ पर फोर पाई इलेक्ट्रॉन, एन की वैल्यू जो है वन रख दीजिए, फोर एन पाई, और ये जो है ये आपकी एंटी aromatic की निशानी है, ठीक है, एंटी aromatic कंपाउंड जो है ये आपके कहलाएंगे। तो यहाँ पर जो है ये आपका एंटी aromatic हो जाएगा, तो ये जो है ये आपका aromatic नहीं हुआ, ठीक। अब इसके बाद जो है ये आपके टू पाई बॉन्ड है और यहाँ पर एक नेगेटिव चार्ज, तो नेगेटिव चार्ज की वजह से जो है ये आपका क्या है यहाँ पर जो है इलेक्ट्रॉन्स टू पाई इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर जो है ये आपके इलेक्ट्रॉन हुए, तो आ, इसको जो है डबल मानेंगे तो फिर ये single double single double single फिर डबल, ठीक है। सो ये जो है पाई इलेक्ट्रॉन्स कॉन्जुगेशन में है और ये स्पीसीज जो है ये आपकी प्लेनर है। इसके बाद जो है four n plus two pi electron, मतलब जो है आपका एन की वैल्यू जो है अगर वन रखते हैं तो यहाँ पर जो है सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, ठीक है। तो इस वाली स्पीसीज में जो है सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स है, इसका मतलब जो है ये आपका aromatic in nature है, ठीक है। तो ये जो आपकी स्पीसीज ऑप्शन टू जो है ये आपका aromatic in nature हुई। इसके बाद जो है हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर थर्ड की। तो ऑप्शन थर्ड में जो है ये आपका देख ही रहे होंगे कि दो पाई बॉन्ड है और एक पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। पॉजिटिव चार्ज का मतलब जो है इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से लूज हो गए, तो हम जो है इनको जो है आ, आ, क्या आ, इसके पास इलेक्ट्रॉन है नहीं है, ठीक है। सो इस पर जो है ये आपके टोटल जो है ये आपके दो पाई बॉन्ड की वजह से जो है फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स आएंगे और फोर पाई इलेक्ट्रॉन जो है ये आपका एंटी aromatic की कंडीशन है, क्योंकि आपका जो है स्पीसीज जो है ये आपका प्लेनर है, ठीक है, और जो भी पाई बॉन्ड है वो आपके क्या पाई इलेक्ट्रॉन्स जो है वो आपके कॉन्जुगेशन में है, लेकिन जो है यहाँ आपका फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स मतलब फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन्स की जो है कंडीशन सेटिस्फाई करता है, तो ये एंटी aromatic में आएगा, तो ये भी आपका जो है गलत हो जाएगा। अब इसके बाद जो ऑप्शन नंबर फोर है, वो ऑप्शन नंबर फोर में जो है ये आपका क्या दिया जा रहा है, आ, दो बेंजीन रिंग है, ये आपकी जो है यहाँ पर बेंजीन रिंग हो जाएगी ये, और इसी तरीके से एक और बेंजीन रिंग है आपकी, ये हो जाएगी, ठीक है, और यहाँ पर जो है ये आपका इस तरीके से, तो ये जो आपका पाई बॉन्ड जो है ये आपके कितने फाइव पाई बॉन्ड है, फाइव पाई बॉन्ड, और ये जो आपके जो भी पाई बॉन्ड है तो पाई इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, तो ये जो है ये आपके सभी कॉन्जुगेशन में है, ठीक है, सभी पाई इलेक्ट्रॉन्स जो है ये आपके कॉन्जुगेशन में है, और स्पीसीज जो है ये आपकी प्लेनर है, क्या है ये आपकी प्लेनर है, ठीक है, बेंजीन रिंग है, इधर भी बेंजीन है, ये आपकी पूरी स्पीसीज प्लेनर हो गई। तो फाइव पाई बॉन्ड की वजह से आएंगे टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स, और अगर हम यहाँ पर जो है four n plus two pi electron में जो है जो हकल रूल है इसमें एन की वैल्यू जो है टू रख देंगे तो यहाँ से आ जाएगा आपका टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो ये जो टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स जो है ये हकल रूल को जो है फॉलो करता है और प्लेनर भी है, और आपका जो है पाई इलेक्ट्रॉन जो है कॉन्जुगेशन में, तो इसमें जो है ये आपका फोर्थ ऑप्शन भी जो है करेक्ट जा रहा है, ठीक है, क्योंकि हमसे aromatic कंडीशन पूछी जा रही, मतलब aromatic जो है कंपाउंड जो है पूछा जा रहा है, तो ये भी आपका जो है aromatic कंपाउंड हुआ, ठीक। अब ऑप्शन नंबर फोर भी सही है और ऑप्शन नंबर जो है टू भी सही है, ठीक है। सो ये दोनों आंसर जो है ये आपके यहाँ पर होंगे। तो हम जो आंसर लिखेंगे वो कौन-कौन सा लिखेंगे, option two and four are correct, ठीक है, इसमें जो है दो ऑप्शन आपके जो है करेक्ट होंगे, ठीक। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।